कहानी शुरू होती है Malaysia नाम की लड़की से। ये लड़की बहुत किताबें पढ़ती है, बहुत स्टोरीज पढ़ती है और अब वो हमें Cat Morris की स्टोरी सुनाएगी जो कि गांव वालों से बात कर रही है। गांव वाले बहुत से चूहों से बहुत तंग हैं और वो सब मिलकर Maurice से कहते हैं कि तुम्हें इन चूहों को इस गांव से भगाना ही होगा। Maurice कहती है ये चूहे बहुत ज्यादा हैं, मैं तो नहीं, लेकिन हाँ एक इंसान है जो ये काम कर सकता है। ये था Geet जो कि पाइप बचाते हुए चूहों को कंट्रोल कर सकता था। Geet अभी भी पाइप को बचाते हुए जब गांव वालों के सामने से गुजरता है तो गांव वाले एकदम से दंग रह जाते हैं ये देखकर कि सारे चूहे भी उसके कंट्रोल में आकर उसके पीछे पीछे चल रहे थे। Geet सभी चूहों को लेकर नहर की तरफ चला जाता है, खुद तो वो वहाँ रुक जाता है लेकिन सारे चूहे उसके कंट्रोल में आते हुए पानी में गिर जाते हैं। उसके इस काम से गांव वाले बहुत ज्यादा खुश होते हैं और उसको बहुत से पैसे देते हैं। सीन कट होता है और दिखाया जाता है कि वो सारे चूहे तो नहर के दूसरे किनारे से पानी में से बाहर निकल रहे थे और यहाँ पे Geet भी भागता हुआ जल्दी से उन चूहों के पास आता है। थोड़ी ही देर गुजरती है और इसी जगह पे इन्हीं चूहों के पास Maurice कैट भी आ जाती है। यानी इसका मतलब है कि ये सब लोग मिले हुए हैं, सिर्फ पैसे कमाने के लिए ये सब लोग ये नाटक करते हैं। Geet खुद ही कुछ चूहों को गांव वालों के पास लेकर आता है। जब वो चूहे गांव वालों को बहुत ज्यादा परेशान करते हैं तो खुद ही उन चूहों को गांव से निकालने का ड्रामा करते हुए वो गांव वालों से बहुत से पैसे ले लेता है। यहाँ बैठा हुआ एक चूहा आगे बढ़कर Maurice को कहता है, Maurice हम ये काम बहुत गलत कर रहे हैं, हमें लोगों को बेवकूफ नहीं बनाना चाहिए। वो उन सबसे कहता है कि हमें एक आइलैंड ढूंढना चाहिए जहाँ पर सब मिलजुल कर रहते हैं। Maurice कहता है हाँ मैंने इस बारे में अपने दोस्तों से बात की है और मैं भी उस आइलैंड के बारे में जानता हूँ, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि उस आइलैंड पे जाने के लिए हमें बोट्स की जरूरत है और बोट्स के लिए हमें पैसे चाहिए, तो तुम लोगों को तब तक काम करना पड़ेगा जब तक हमारे पास बोट्स लेने के पैसे न जमा हो जाएं। असल में Maurice अभी भी झूठ बोल रहा था, उसे किसी आइलैंड का नहीं पता था। वो तो सिर्फ चाहता था कि ये सारे मिलकर हमेशा काम करते रहें। बहुत ज्यादा सोचने के बाद ये सारे चूहे दोबारा से Maurice की बात मान जाते हैं और उसके बनाए गए एक नए प्लान के तहत वो अपनी नई मंजिल की तरफ निकल पड़ते हैं। सीन यहाँ से कट होकर दोबारा हमें दिखाया जाता है Malaysia को, जो बताती है कि इन बेचारे चूहों को क्या पता कि Maurice उन्हें बेवकूफ बना रहा है और आगे आने वाले दिनों में इनके सामने बहुत बड़ी मुसीबत आने वाली है। सीन कट होकर दिखाया जाता है हमें एक शहर के मेयर को, जो दो चूहे पकड़ने वालों को पैसे दे रहा है क्योंकि वो उनके काम से बहुत ज्यादा खुश है। लेकिन अभी भी मेयर एक और चीज से परेशान था कि टाउन में चूहे ना होने के बावजूद उनके टाउन का खाना बहुत तेजी से चोरी हो रहा था। उसकी ये बात कहते ही यहाँ पर बॉस मैन आता है जो कि चूहे पकड़ने वालों का लीडर था। वो गुस्से से टेबल के पास आता है और पैसे उठाकर मेयर को कहता है कि खाना चोरों को पकड़ना हमारा काम नहीं। मेयर भी बॉस मैन से डरा हुआ नजर आ रहा था। यही से सीन कट होता है और हमें दिखाया जाता है Maurice के चूहों को, जो कि इसी टाउन की तरफ टनल के रास्तों से बढ़ रहे थे। जैसे ही वो शहर में पहुंचते हैं तो सभी ये देखकर परेशान हो जाते हैं कि यहाँ पर तो चूहों का नामो निशान भी नहीं। इन सब का लीडर सबको यहाँ पर वार्न कर देता है कि हमें यहाँ पर होशियार रहना होगा, लेकिन सब इस बात को इग्नोर कर देते हैं और आगे बढ़ते हैं। यहीं से दिखाया जाता है कि Maurice और Geet भी टाउन के गेट से टाउन के अंदर आए थे, लेकिन वो भी इस चीज को देखकर परेशान थे कि इस टाउन में तो लोग भी नहीं। Maurice सूंघते हुए Geet को एक कमरे तक लेकर जाता है जिसके अंदर इन दोनों को मिलती है Malaysia. Maurice Malaysia से बात करती है और हैरानी की बात ये थी कि Malaysia भी एक बोलती हुई बिल्ली को देखकर हैरान नहीं हुई थी। जब ये दोनों Malaysia से पूछते हैं कि तुम हैरान क्यों नहीं हुई, तब Malaysia बताती है कि मैंने बहुत सी कहानियां पढ़ रखी हैं और मुझे इस दुनिया में होने वाली हर चीज पर भरोसा है। बात सिर्फ यही खत्म नहीं हुई थी, Malaysia इनकी सोच से भी कहीं ज्यादा सही थी। Malaysia बताती है कि मुझे तुम्हारे चूहों के साथ काम करने के बारे में भी सब पता है, लेकिन फिक्र ना करो, मैं तुम्हारे बारे में यहाँ इस शहर में किसी को नहीं बताऊंगी। वो बताती है कि मैं इस टाउन की मेयर की बेटी हूँ और अभी हम लोग इसलिए परेशान हैं कि हमारे टाउन का खाना बहुत तेजी से गायब हो रहा है और मैं इस सब के पीछे की कहानी जानना चाहती हूँ। क्या इस काम में तुम लोग हमारी मदद करोगे? सीन कट होकर बॉसमैन को दिखाया जा रहा था जो बहुत सारा खाना अजीब गरीब तरीके से खा रहा था। साथ ही वो अपने लोगों से कहता है कि मुझे टाउन में नए चूहों के आने का एहसास हुआ है, मुझे फौरन से पहले वो सभी चूहे मेरे पास चाहिए। यहाँ दिखाया जाता है कि जब वो चूहे आगे आगे बढ़ रहे होते हैं तो तब उनके सामने बहुत से ट्रैप्स आते हैं जिनको वो पहचान नहीं पाते और ऐसे चूहों का लीडर उन ट्रैप के अंदर फंस जाता है। यहाँ हम देखते हैं कि Malaysia Geet और Maurice को चूहे पकड़ने वालों की शॉप के अंदर लेकर आई थी, क्योंकि Malaysia को इन चूहे पकड़ने वालों के ऊपर ये शक था। ये लोग छुप के यहाँ पर छानबीन करना शुरू कर देते हैं। यहाँ Malaysia गलती से एक खुफिया दरवाजे को खोल देती है जिसकी वजह से Geet जमीन के नीचे बने हुए एक खुफिया एरिया में पहुंच गया था। Geet के पीछे Maurice और Malaysia भी यहाँ आ चुके थे। ये लोग हैरान इसलिए थे कि जमीन के नीचे का ये एरिया बहुत ही बड़ा था और यहाँ के एक कमरे में बहुत सारा खाना रखा हुआ था। इस खाने को देखकर Malaysia ये बात तो जान जाती है कि उनके शहर का जो खाना गायब हो रहा है उसके पीछे बॉसमैन का हाथ है, लेकिन वो ऐसा क्यों कर रहा है ये बात अभी उसे मालूम नहीं। वो लोग अभी यही बातें कर रहे होते हैं कि यहाँ पर Maurice को अपने चूहों की आवाज आती है। आगे बढ़ने पे वो देखती है कि सभी चूहे मिलकर एक ट्रैप उठाकर यहाँ पे ला रहे थे जिसके अंदर उनका लीडर बंद हुआ था। Malaysia बहुत ही कोशिशों के बाद बहुत मुश्किल से उस लीडर को उस ट्रैप के अंदर से तो बाहर निकाल लेती है, लेकिन मुसीबतें उनकी खत्म होने वाली कहाँ थी, क्योंकि चूहे पकड़ने वाले आदमी यहाँ पर उनके ऊपर हमला करने के लिए पहुंच चुके थे। ये लोग बहुत ही जल्दी से सभी लोगों को पकड़कर कैद कर देते हैं, लेकिन Maurice इनके हाथ नहीं लगता क्योंकि वो मौका पाकर यहाँ से भाग चुका था। Maurice मौका पाते ही यहाँ पर वापस आता है और अपने सभी साथी चूहों के साथ साथ Malaysia और Geet को भी इनके चुंगल से छुड़वा लेता है। ये सारे चूहे Malaysia से पहली मर्तबा मिलकर काफी खुश थे। ये चूहे Malaysia से आइलैंड के बारे में पूछते हैं, जहाँ पर सभी लोग मिलजुल कर रहते हैं। तो Malaysia इन्हें बताती है कि वो आइलैंड बिल्कुल सच नहीं, वो तो सिर्फ एक कहानी है। उसकी ये सच्चाई बताते ही Maurice का बोला हुआ इन चूहों से झूठ पकड़ा जाता है। Maurice ने कहा था कि वो तो आइलैंड के बारे में जानता है और उन्हें आइलैंड तक जाने के लिए बोट्स की जरूरत है। उसके इसी बोले हुए झूठ की वजह से उसके साथ ही सारे चूहे नाराज हो जाते हैं। Maurice सबको बताता है, नहीं ऐसा कुछ नहीं, मैंने तुम्हें धोखा नहीं दिया, मैंने तुम्हारे साथ झूठ इसलिए बोला था कि हम सब लोग हमेशा साथ रहे। सभी Maurice की बात मान जाते हैं और Maurice से दोबारा दोस्ती कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पे एक माउस का दिल तो बहुत ज्यादा टूट चुका था, वो रोते हुए यहाँ से चली जाती है। उसके पीछे उसे रोकने के लिए उसका हस्बैंड भी यहाँ से चला जाता है। इन दोनों के यहाँ से जाने के बाद Maurice और Geet को पता चलता है कि उनका एक और भी चूहा मिसिंग है, जिनके बारे में जरूर चूहे पकड़ने वालों को पता हो सकता था। इसीलिए Malaysia चूहे पकड़ने वाले लोगों के पास जाती है और उन्हें जहर की बोतल दिखाते हुए कहती है कि मैंने तुम्हारे खाने में जहर मिला दिया है, मरने से पहले सच सच मुझे मेरे साथी चूहे के बारे में बता दो। सीन कट होकर दिखाया जाता है कि वो माउस रोते रोते टनल में आ गई थी। उसे यहाँ पे अजीब सा डर लग रहा था, जैसे कोई इसका पीछा कर रहा हो, और अचानक बहुत से हाथ बाहर आकर उसे अपने अंदर खींच लेते हैं। उसका जो साथी उसका पीछा कर रहा था वो भी ये नजारा देखकर दंग रह गया था। यहाँ उन चूहे पकड़ने वालों से Malaysia और Geet को अपने खोए हुए चूहों के बारे में पता चल जाता है, जिसे बचाने के लिए बाकी सारे चूहे यहाँ से चले जाते हैं। और यहीं पर अपनी मौत के डर से ये दोनों चूहे पकड़ने वाले आदमी Malaysia और Geet को एक ये बात भी बताते हैं कि बॉस मैन सिर्फ चूहे पकड़ने का काम नहीं करता, बल्कि वो कुछ बड़ा प्लान कर रहा है, कुछ ऐसा जिससे उन्हें खतरा भी हो सकता है। और ये बताते हैं कि इस सब के पीछे का राज जंगल में छुपा है। Malaysia अब राज का पता चलाने के लिए Geet के साथ जंगल की तरफ निकल जाती है। जबकि दिखाया जाता है Maurice तो एक लालची बिल्ला निकला, क्योंकि वो सबको मसरूफ जानकर मौका पाते ही पैसे लेकर यहाँ से भागने की कोशिश कर रहा है। यहाँ पर दिखाया जाता है कि इन सभी चूहों को अपना खोया हुआ चूहा तो मिल चुका था, लेकिन अभी ये लोग ये बात नहीं जानते थे कि इनके साथ ही माउस भी इसी तरह गायब हो चुकी है। खैर, हमें जंगल के बिल्कुल दरमियान में अब एक घर दिखाया जा रहा है जहाँ पर एक आदमी रहता है। इसके पास एक पाइप है और ये पाइप बजाकर सभी जानवरों को कंट्रोल कर सकता है। इसको छुपकर Geet और Malaysia देखते हैं, जबकि सीन यहाँ से कट होकर अब हमें बॉस मैन को दिखाया जा रहा था, जिसके सामने अब वो चूहा था जिसने अपनी साथी माउस को गायब होते देखा था। ये बॉस मैन इस चूहे से कहता है कि हमें साथ मिलकर काम करना चाहिए, लेकिन ये चूहा उसके साथ काम करने पे तैयार नहीं है, क्योंकि वो तो Maurice के साथ काम करता है। वो यहाँ पर उसे कहता है कि मेरी साथी कहाँ है, मुझे उसे दिखाओ। उसके ऐसा कहते ही बॉस मैन अपने कोट के अंदर हाथ डाल के उसकी साथी को बाहर निकालता है। ये चूहा ये देखकर हैरान था कि उसकी साथी अभी भी बिल्कुल ठीक थी, लेकिन बॉस मैन ने उसे आजाद नहीं किया था। इसी वक्त यहाँ पर एंट्री करती है Maurice, और Maurice अपने दोनों साथी चूहों को बॉस मैन से लेकर यहाँ से भाग जाती है और मिल जाती है अपने सारे साथी चूहों के साथ। सीन कट होकर दिखाया जाता है कि अब Malaysia और Geet उस आदमी के घर पे थे उसका पाइप चुराने के लिए, लेकिन जैसे ही Geet उसका पाइप चुराता है तो उसकी आंख खुल जाती है और ऐसे वो जल्दी से Geet को पकड़कर किसी चीज से मार के बेहोश कर देता है। Geet के होश आने पे वो देखता है कि Malaysia उस पाइप वाले आदमी से लड़ने की कोशिश कर रही है, लेकिन उसकी इस लड़ाई का भी ज्यादा फायदा नहीं होता, क्योंकि ये आदमी उन दोनों को हरा कर अपना पाइप वापस ले लेता है और अपना पाइप बचाते हुए इन दोनों को हिप्नोटाइज करके अपने काबू में कर लेता है। इससे पहले कि इनको कंट्रोल करके इनके साथ कुछ बुरा करता, Malaysia के पास से उसका एक रोबोटिक चूहा इस पाइप वाले आदमी की पैंट में जाकर उसका ध्यान भटका देता है, जिसकी वजह से Malaysia और Geet उसके काबू से बाहर हो जाते हैं। ये लोग अब बिना वक्त ज़ाया किए जल्दी से उसका पाइप लेकर टाउन की तरफ भागते हैं, जबकि दूसरी तरफ हमें दिखाया जाता है कि Maurice के बाद जान गया था कि ये शहर उनके लिए और उनके चूहों के लिए बहुत खतरनाक है, इसीलिए वो अपने सभी साथी चूहों को लेकर इस शहर से भाग रहा था। कि तभी वो देखते हैं कि सामने बॉस मैन एक अजीब सी ताकत से दुनिया के सारे चूहों को अपनी तरफ खींच रहा है। Maurice के साथी चूहे भी उसकी तरफ अजीब सी पावर की वजह से खींचने लगे थे और ये सारे चूहे Maurice से कहते हैं कि तुम हमारी मदद करो, तुम जाओ Malaysia से मदद मांगो। Maurice बिना वक्त जाए किए जल्दी से जंगल की तरफ भागता है, जहां आधे ही रास्ते में उसे Geet और Malaysia मिल जाते हैं। वो इन दोनों को सारी कहानी बताता है और उनकी मदद करने के लिए अब Geet और Malaysia भी उस पाइप को लेकर बॉस मैन की तरफ आ जाते हैं। Geet इस पाइप की मदद से इस बॉस मैन को काबू करना चाहता था। वो इस पाइप को बजाने लगता है, लेकिन उससे पाइप सही तरीके से बजाया ही नहीं जाता। बॉस मैन यहाँ पर Malaysia को भी मार के बेहोश कर देता है और अब वो सारे चूहों को अपने अंदर खींचने लगता है। जैसे जैसे चूहे उसके अंदर जाते जा रहे थे, वो एक बहुत बड़ी बला बनता जा रहा था। यहाँ Geet Malaysia को होश में लाने की कोशिश कर रहा था। होश में आते ही Malaysia कहती है, तुम्हें हौसला नहीं हारना, तुम ही इस सारी सिचुएशन को ठीक कर सकते हो, तुम पाइप बजाते रहो, तुम ये कर सकते हो। उसके ऐसा कहते ही Geet पूरे कॉन्फिडेंस से अब पाइप बजाता है तो उसका पाइप बजाना काम भी कर गया था। सारे ही चूहे उसके पाइप से उसके काबू में आ गए थे। उसके काबू में आते ही ये सारे चूहे बॉस मैन के अंदर से बाहर निकलने लगते हैं और बॉस मैन टूटने लग जाता है। इस सब के बाद हम आखिर में कुछ चूहों को हाथ पकड़े हुए देखते हैं। इनकी दुमें आपस में बंधी हुई थी, जिनके दरमियान में कोई नीली रंग की जादुई चीज दिल की तरह धड़क रही थी और वही जादुई चीज तो इन सबको कंट्रोल कर रही थी और यही वो जादुई चीज थी जो सारे चूहों को मिलाकर बॉस मैन बनी हुई थी। ये जादुई चीज इतनी ताकतवर थी कि जब लोग इसे देखते हैं तो ये यहाँ पर वक्त को भी रोक देती है। लेकिन यहाँ पर जो एक बहादुर चूहा था उस पे इसके जादू का कोई असर नहीं होता। वो जाकर उस जादुई चीज को तोड़ने की कोशिश करता है, लेकिन उसकी मार का जादुई चीज पे तो कोई असर नहीं होता, उल्टा जादुई चीज उसे ही मार डालती है। अपने चूहे को मरता हुआ देखकर Maurice के अंदर हिम्मत आती है और वो इस जादू के काबू में से निकलते हुए जल्दी से जाकर उस जादुई चीज के ऊपर हमला करती है। ऐसे उसने जादुई चीज को तो तोड़ दिया था, लेकिन अब वो खुद मर चुका था। उसने जिंदगी की बाजी हार दी थी। सब यहाँ पे उदास थे और अब Maurice की सोल यानी रूह के पास मौत का फरिश्ता आता है, जो उसे बताता है कि तुम्हारी नौ जिंदगियों में से चार जिंदगियां खत्म हो गई हैं और तुम्हारे पास सिर्फ पांच जिंदगियां बची हैं। Maurice की जान के खुश होता है और मौत के फरिश्ते से ये रिक्वेस्ट करता है कि मेरी दो जिंदगियां ले लो बेशक, लेकिन मेरे साथी चूहे को भी जिंदा कर दो। मौत का फरिश्ता उसकी ये बात मान जाता है और ऐसे ये दोनों जिंदा हो जाते हैं, जिन्हें देखकर ये सब बहुत ही ज्यादा खुश हुए थे। यहाँ हम देखते हैं कि Malaysia और Geet भी एक हो चुके हैं और सभी बहुत हंसी खुशी रहने लगे हैं। दिखाया जाता है कि Malaysia इस बुक को बंद करती है। असल में कहानी के शुरू में Malaysia ने जो कहानी सुनाना शुरू की थी वो Maurice की कहानी नहीं बल्कि एक ऐसी कहानी सुना रही थी जिसमें वो खुद भी थी।
इस कहानी की हैप्पी एंडिंग के साथ ये मूवी यहीं पे ख़त्म हो जाती है।